Hello friends, welcome back to our channel JEE Multiverse. दोस्तों आपका स्वागत है somekeyconcepts पे। तो आज हम कुछ स्पेशल सीखने वाले हैं। तो आज जैसे कि आप सामने इमेज देख सकते हैं, ये है, ये एक प्रॉब्लम आता है फिजिक्स में जिसको हम बोलते हैं MAXIMUM OVERHANG। ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, मैक्सिमम लिख देता हूँ, MAXIMUM OVERHANG। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम आता है MAXIMUM OVERHANG, यानी कि अगर एक टेबल हो ऐसे, ठीक है, मैं थोड़ा नीचे ड्रॉ करता हूँ, यानी कि उसमें क्या पूछा जाता है कि अगर एक टेबल हो ऐसे और, और ऐसे हम आइडेंटिकल बुक्स रखते जाए, ठीक है, आइडेंटिकल बुक्स रखते तो कितना मैक्सिमम ऐसे OVERHANG प्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, मै-, मैक्सिमम क्वेश्चन याद रखें, मैक्सिमम पूछा जाता है। ठीक है, मिनिमम तो ऐसे, मिनिमम तो ऐसे एक के ऊपर एक रख दो तो मिनिमम तो ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, मिनिमम कितना हो जाएगा दोस्तों, ज़ीरो। पर वो तो हमारा पर्पस नहीं, हम, हमको निकाल मैक्सिमम कितना ऐसे आगे तक खींच सकते हैं ताकि, ताकि ये स्टेबल रहे, ताकि ये स्टेबल रहे और टॉपल ना कर जाए, ऐसे ऐसे पूरा घूम ना जाए। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आता है, बहुत जगह आता है, JEE ADV में भी आ सकता है। तो हम कुछ मोस्टली आप लोगों को पता ना हो कि हम कैसे निकालते हैं, तो आप ये वीडियो ज़रूर देखिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ कि जो लेंथ है वो इधर है वन बाई टू, अगर ये ब्लॉक की लेंथ वन है, ठीक है, ब्लॉक की लेंथ वन यूनिट है या वन मीटर जो भी हो, तो उसका सबसे पहले ऊपर का इतना पार्ट OVERHANG होता है वो वन बाई टू होता है, फिर one by two into two होता है, फिर one by two into three होता है, फिर one by two into four होता है, ऐसे ऐसे सीरीज कंटिन्यू चली जाती है। पर ये किसके लिए, अगर सारे ब्लॉक्स, ऑल ब्लॉक्स आइडेंटिकल हो, अगर सारे ब्लॉक्स का मास सेम हो, आइडेंटिकल यानी कि मास और लेंथ दोनों की सेम होनी चाहिए, ठीक है, सारे ब्लॉक्स की सेम होनी चाहिए तभी ऐसा होगा। अगर अलग-अलग मास हो जाएंगे तो वो ऐसा नहीं होगा, और उसमें भी सीखेंगे अलग-अलग मास होगा तुम कैसे निकालते, ठीक है। तो ये सारा जो खेल है वो है दोस्तों सेंटर ऑफ मास का। तो सबसे पहले आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए सेंटर ऑफ मास की। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इमेज दिखाना चाहता हूँ। तो ये आपके स्क्रीन पर एक इमेज आ चुकी होगी। ये मैंने घर पे एक प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट किया था, इसमें सारे बुक्स का मास जो है अलग-अलग है और उस पर मैंने MAXIMUM OVERHANG निकाला था और सबकी लेंथ अलग है, मास अलग है, तो उसमें भी मैंने MAXIMUM OVERHANG निकाला था, ठीक है। तो इसका और एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं दिखाऊंगा मैंने कैलकुलेशंस कैसे किए। तो सबसे पहले इस वीडियो में हम देखते हैं कि हम कैसे निकालते हैं MAXIMUM OVERHANG। अगर पह-, सबसे पहले मास सेम हो तभी, तो उसके पहले भी मैं एक, आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि अगर सेंटर ऑफ मास कैसे निकालते हैं। तो भाई सेंटर ऑफ मास बेसिकली क्या होता है कि मान लेते हैं कि एक ऐसा कोऑर्डिनेट सिस्टम है और इसमें एक मास एम है इधर जो कि डिस्टेंस एल पे, और इधर, और इधर एक दूसरा मास एम है जो कि डिस्टेंस टू एल से, ठीक है, एक लाइन से एक दूसरा मास एम है जो कि है डिस्टेंस टू एल से इध-, इधर से, ठीक है। तो हमको निकालना है दोस्तों सेंटर ऑफ मास, हमको पूछा गया है कहाँ होगा इन दो सिस्टम का, ठीक है। तो सेंटर ऑफ मास निकालने के लिए सबसे पहले आप किसी को भी एक रेफरेंस पॉइंट मान लीजिए, रेफरेंस या ना रेफरेंस पॉइंट। तो अगर मैं इस लाइन को अगर रेफरेंस पॉइंट मानूँ, ठीक है, इस पॉइंट को अगर मैं रेफरेंस पॉइंट मानूँ, तो अगर सेंटर ऑफ मास की फॉर्मूला क्या होती है, एक्स सी एम अगर लिखे, क्योंकि ये सिर्फ एक्स डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में कोई भी, वाई डायरेक्शन में कोई भी ऐसे ऊपर नहीं रखा है, सिर्फ ऐसे एक्स डायरेक्शन में रखे, तो जाहिर सी बात है इसका सेंटर ऑफ मास भी इसी लाइन के अलोंग आएगा, ठीक है, ऐसे यहाँ नहीं आ सकते उसका, ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग। तो एक्स सी एम यानी कि कोई भी अगर एक्स सी एम की बात करो उसमें कितना होता है, M one X one plus M two X two upon M one plus M two, ये दो सिस्टम का है, दो मासेस का है। और अगर आपको बहुत सारे मासेस का निकालना तो इसकी भी एक सिंपल सी फॉर्मूला होती है, sigma M I X I, यानी कि M one M one M one X one M one M M two X two से लेकर M M N X N तक divided by sum of total mass, ठीक है। तो ये फॉर्मूला भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले भी इसमें अभी एक्स वन एक्स टू क्या है, वो है एक्स कोऑर्डिनेट। अब एक्स कोऑर्डिनेट किसी के रिस्पेक्ट में ही आएगा, ठीक है। तो मान लेते हैं कि ये जो लाइन है वो है ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, ठीक है, ये है, मैं हम इसको मान रहे हैं ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, आप किसी को भी मान सकते हैं, किसी पॉइंट को मान सकते हैं, आपकी मर्जी, पर आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। तो एक कोऑर्डिनेट आ गया ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। तो अभी एम वन एक्स वन, तो अगर मैं इसको वन मान लेता हूँ, अगर इसको मैं टू मान लेता हूँ, तो कैसे निकालते हैं, M one into X one. अभी एक्स वन कितना है दोस्तों, एल है, प्लस एल है, ठीक है। अगर इसको पॉजिटिव एक्स एक्सिस माने, इसको नेगेटिव एक्स एक्सिस माने, सॉरी वाई एक्सिस माने तो, ठीक है। Plus M two, M two है एम, और अभी एक्स टू हो जाएगा उसका माइनस टू एल, ठीक है, अपॉन एम प्लस एम, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, minus M L upon two M, यानी कि आ जाएगा माइनस एल बाई टू, ठीक है। ये एकदम बेसिक सी बात कर रहा हूँ मैं, जिसको ज़रा भी नहीं आता उसके लिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा L minus L by two, यानी कि उसका सेंटर ऑफ मास जो है वो यही माइनस एल बाई टू, यानी कि इधर से, क्योंकि हमने एक्स और वाई से ऐसे मानी है तो माइनस एल बाई टू यानी कि यहाँ पे होगा। उसका मतलब क्या है अभी, तो इसका मतलब क्या हो माइनस एल बाई टू पे सेंटर ऑफ मास का होना, यानी कि, कि अगर, अगर पूरे, अगर पूरे टू एम मास को किसी जगह पे रखना है उसके इक्विवेलेंट सिस्टम के, तो टू एम मास को अगर एल बाई टू पर इधर रखे तो ये जो एम और एम है उसको अलग अलग नहीं लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये बेसिकली मीनिंग होता है सेंटर ऑफ मास का, ठीक है। कौन ऐसी कौन सी जगह है यहाँ पे हम टोटल मास रख सकते हैं पूरे सिस्टम, पूरे सिस्टम के, ठीक है, पूरे सिस्टम का जो टोटल मास है उसको हम कौन सी जगह पे रखें, उसको हम सेंटर ऑफ मास बोलते हैं, ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग। तो सेंटर ऑफ मास की डेफिनेशन तो ये आ गई, ठीक है। तो ये आ गया। अभी अगर आप इसको भी एक बार और दिखा देता हूँ कि अगर, अगर आप इसको भी मान सक, अगर आप इसको भी मान, मानना चाहते हैं, इसको अगर ज़ीरो कॉमा ज़ीरो नहीं मानना चाहते और इसको मानना चाहते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने इसको ही, इस लाइन को ही ज़ीरो कॉमा ज़ीरो मान लिया, ठीक है, तो अभी क्या करेंगे, तो अभी ये लिखेंगे एक्स सी एम, ठीक है, एक्स सी एम, और तो क्या होगा, एम वन, एम है हमारे ये है, और L, M one X one, तो एक्स कोऑर्डिनेट भाई इसका कितना हो जाएगा दोस्तों, थ्री एल हो जाएगा, एल मत ले लेना क्योंकि हमने जीरो कॉमा जीरो इसको माना है, plus M, plus M, M two और इंटू एक्स टू, ये सेकेंड है, और एक्स टू इसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा क्योंकि वो उसी लाइन पे है, ठीक है, upon total mass M plus M, तो ये आ जाएगा थ्री एल बाई टू आ जाएगा। और थ्री एल बाई टू का मतलब क्या है, थ्री एल बाई टू का मतलब है इधर से थ्री एल बाई टू, ठीक है, इधर से, इधर से थ्री एल बाई टू, यानी कि इधर से एल बाई टू, ठीक है। तो यानी कि हमारा आंसर है वो पहले इधर से एल बाई टू आ रहा था और इस बार इधर से थ्री एल बाई टू आ रहा है, तो बेसिकली सेम ही चीज़ है, मैंने आपको बोला था, आप कहीं पे भी मान सकते हैं, ठीक है। तो एकदम मैं बेसिक बात कर रहा हूँ यहाँ पे। और अगर आपको अगर ऐसे मास ऐसे रखे हैं, ठीक है, ये एम वन है, ये एम टू है, ये हमारे इसका, हाँ चलो इसका कोऑर्डिनेट मान लेते हैं एक्स वन वाई वन, ठीक है, X one comma Y one, इसका मान लेते हैं X two comma Y two, ठीक है। तो इसका बेसिकली एक्स सी एम कितना होगा, sigma M I X I upon summation of total mass, ठीक है। और इसका वाई सी एम कितना होगा, sigma M I Y I होगा और sigma upon total summation upon total mass, ठीक है। एकदम बेसिक सी बात है मैं कर रहा हूँ यहाँ पे। और अगर जेड हो तो M, M I Z I upon total mass, ठीक है, सेम बात। पर इसकी हमें यहाँ पे कोई ज़रूरत खास नहीं पड़ेगी। सबसे, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर हम कोई भी, कोई भी बुक माने, कोई भी बुक या कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट माने इलोंगेटेड, तो उसका अगर उसकी यूनिफॉर्म ऑब्जेक्ट हो, यानी कि मास डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे वेरी ना करता हो, ठीक है, ऐसे ऐसा ना हो कि इधर उसके सरफेस मा, क्या बोलते हैं, linear mass density X square ना हो जाए, यानी कि अगर लीनियर, अगर इधर वन डिस्टेंस पे कुछ अलग मास होगा, इधर टू डिस्टेंस पे कुछ अलग मास होगा, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए, एकदम यूनिफॉर्म होना चाहिए। तो उसका जो सेंटर ऑफ मास होता है, हम जाहिर सी बात है कहाँ पे आएगा, उसका सेंटर एग्जैक्टली मिडल पे आएगा, ठीक है। एल बाई टू, अगर उसकी लेंथ एल है तो उसका जो सेंटर ऑफ मास है वो एल बाई टू पे आएगा, ठीक है। अगर यूनिफॉर्म हो, उसमें कोई मास वेरी, मास वेरिएशन जो यूनिफॉर्म हो, ठीक है, ऐसे मास वेरी ना, लीनियर चार्ज डेंसिटी वेरी ना करती हो और यूनिफॉर्म हो, ठीक है, मतलब समझ रहे हैं मेरा यूनिफॉर्म हो तभी उसका हम एल बाई टू पे ले सकते हैं, ठीक है। तो हम जैसे सारी, मैं जो आपको फोटो दिखाया था उसमें भी क्या था, उसमें भी यूनिफॉर्म बुक्स थी सारी, और उस, उसका भी सेंटर ऑफ मास जो होता है वो लेंथ के हाफ पे आता है, ठीक है, सिंपल। तो अभी हम बात करने वाले how to calculate maximum overhang. सबसे पहले अगर ऑल, ऑल ब्लॉक्स या जो भी बोल लो और बुक्स ब्लॉक्स आर आइडेंटिकल, ठीक है। अभी आता है मेन मुद्दा जिसमें मैंने ये वीडियो बनाने का सोचा, ठीक है, ऑल ब्लॉक्स आर आइडेंटिकल, तो उसमें कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हम ये पार्ट बात करते हैं सिर्फ दो ब्लॉक्स की, टू ब्लॉक्स की, ठीक है। अगर दो ही ब्लॉक रखे हो तो उसको कैसे बनाए। सबसे पहले वन ब्लॉक की बात कर लेते हैं, छोड़ो वन ब्लॉक की ही बात कर लेते हैं। तो इसका कंसेप्ट क्या होता है कि मान लो ये टेबल की एज है और हम एक ब्लॉक है हमारे पास ऐसा जिसकी लेंथ दोस्तों एल है, ठीक है, और उसको हम पता है कि उसका सेंटर ऑफ मास जो है वो क्या कहाँ पे होता है, एल बाई टू पे होता है, ठीक है। अच्छा, तो अभी हम बुक को कितना मैक्सिमम रख सकते हैं ताकि वो जस्ट बैलेंस हो जाए, ताकि वो जस्ट दोस्तों बैलेंस हो जाए। तो हम जाहिर सी बात है अगर हम ऐसे रखेंगे, अगर हम ऐसे रखेंगे कि उसका सेंटर ऑफ मास, एक मिनट मैं इसको इरेज कर देता हूँ, एक मिनट, अगर हम ऐसे रखेंगे, मान लेते हैं कि उसका सेंटर ऑफ मास यहाँ आ गया, तो उसका सेंटर ऑफ मास जो है वो इस टेबल, ये जो टेबल है, टेबल के एज से बाहर चला गया इसका सेंटर ऑफ मास, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, अब वो ऐसे टॉपल हो जाएगा, ठीक है। क्यों टॉपल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक एमजी लग रहा होगा, उसका एक मास जो एमजी है वो हमेशा कोई भी ऑब्जेक्ट का मास होता है वो आप सेंटर ऑफ मास पे मान सकते हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट का मास सेंटर ऑफ मास पे आप लगा सकते हैं। इधर एमजी लगेगा, इधर कुछ डिस्टेंस हो गया एक्स, तो टॉर्क आ जाएगा इस पॉइंट के अबाउट कितना हो जाएगा एम जी इंटू एक्स, ठीक है। तो यानी टॉर्क ऐसे ऐसे क्लॉकवाइज टॉपल कर जाएगा, ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग। तो ऐसे तो वो टॉपल कर जाएगा, ठीक है। तो हमको ऐसे रखना है, तो हम अगर ऐसे रखें, अगर सेंटर ऑफ मास इधर हो, ठीक है, सेंटर ऑफ मास इधर आ गया तो, तो अभी टॉपल करेगा ही नहीं। क्यों नहीं करेगा, क्योंकि, क्योंकि ये बैलेंस्ड हो गया, क्योंकि सेंटर ऑफ मास ये एज, ये जो एज है हमारी, ये जो हमारी एज है उसके बेसिकली आगे नहीं बढ़ना चाहिए, ठीक है। उसके पीछे, उसके पीछे हो, हो सकते हैं पर एक आगे नहीं हो सकता। तो अभी हम मैक्सी ये तो हो गया। अगर हम लिमिटिंग केस की बात करें कि जस्ट अगर एकदम उसके आगे बैलेंस हो ही नहीं सकता, अगर उसकी उस केस की बात करें तो क्या हो जाएगा, एग्जैक्टली उसका सेंटर ऑफ मास है वो टेबल की एज के साथ मैच होना चाहिए, ठीक है। ये भी मैक्सिमम केस है। अगर टेबल के एज के साथ उसका सेंटर ऑफ मास उस लाइन पे हो गया तभी वो टॉपल नहीं करेगा, पर उसको थोड़ा भी आप आगे खिसकाओगे या थोड़ा भी डिस्टर्ब करोगे उसको तो क्या हो जाएगा, वो टॉपल कर जाएगा, ठीक है। समझ रहे हैं आप लोग। तो ये लिमिटिंग केस होता है जो कि हम बात करने वाले। तो इसमें, इस केस में फर्स्ट ब्लॉक में अगर एक ही ब्लॉक रखा हो तो उसमें MAXIMUM OVERHANG कितना आ जाता है दोस्तों, एल बाई टू। मैं लिख देता हूँ MAXIMUM OVERHANG अगर एक ब्लॉक हो तो कितना आ जाता है दोस्तों, एल बाई टू। एकदम ईजी था, अगर किसी को भी पूछे तो आपको आप राइट अवे आंसर दे सकते थे कि एल बाई टू ही होगा, ठीक है। अभी हम बात करते हैं दोस्तों कि अगर दो ब्लॉक रखे हो तो कैसे निकाले, अगर टू ब्लॉक्स रखे हो तो कैसे निकाले, ठीक है। दो ब्लॉक रखे हो तो हम कैसे निकालें, तो दो, देखो मान लेते हैं कि ऐसा कुछ अरेंजमेंट है इसका, ठीक है, ऐसा कुछ दो ब्लॉक में MAXIMUM OVERHANG ऐसे आ रहा है, ठीक है, MAXIMUM OVERHANG ये है हमारा MAXIMUM OVERHANG। तो सबसे पहले हम दो ब्लॉक की बात ना करते हुए सबसे ऊपर वाले ब्लॉक की बात करते हैं, ये ब्लॉक की बात करते हैं, ठीक है। तो ये ब्लॉक का जो सेंटर ऑफ मास है वो किस लाइन पे होना चाहिए, इसी लाइन पे होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि अगर उसका सेंटर ऑफ मास ज़रा भी आगे हुआ, देखो मैं अलग से फिगर बना देता हूँ, अगर उसका ये, ये सी एम है उसका, ठीक है, ये उसका सेंटर ऑफ मास है, अगर उसका सेंटर ऑफ मास इस बुक के एज से थोड़ा भी बाहर हो गया, मान लो इधर हो गया उसका सेंटर ऑफ मास, तो ये ब्लॉक, ये क्या हो जाएगा, ये बुक टॉपल कर जाएगी और ये तो वैसी की वैसी रहेगी, पर हमको दोनों ब्लॉक, दोनों बुक को, दोनों ब्लॉक या बुक को इक्विलिब्रियम रखना है। तो उसका मतलब क्या हो गया, अगर सबसे लिमिटिंग केस अगर हम ले, सबसे लिमिटिंग केस ले तो उसका जो पहली वाली बुक का सेंटर ऑफ मास है वो दूसरी वाली बुक के एज से मैच करना चाहिए। अगर पीछे होगा, अगर पीछे होगा तो भी बैलेंस हो ही जाएगा, तो, तो वेल एंड गुड है, पर हमको क्या निकालना है, हमको मैक्सिमम निकालना है, इसलिए एज पे होना चाहिए, ठीक है। तो अभी हमें पता चल गया कि इसका जो सेंटर ऑफ मास है वो इधर आ गया है, ठीक है। तो अभी, अभी मैं क्या करता हूँ, अभी मैं क्या करता हूँ, इसका इक्विवेलेंट डायग्राम ऐसा बना लेता हूँ कि एक उसका सेंटर ऑफ मास पे एक छोटा सा पार्टिकल रखा है जिसका इसका वेट एम मान, इसका मास एम मान लेते हैं और दोनों की लेंथ एल मान लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हम, हमने आइडेंटिकल बोला है सबसे पहले। तभी क्या होगा, इधर मास एम रखा है, ठीक है। अभी, अभी पहले वाली जो बुक है उसका मैंने इक्विवेलेंट मास इस पे मान लिया है उसके सेंटर ऑफ मास पे, ठीक है। मैंने पहले बोला था कि सेंटर ऑफ मास की डेफिनेशन ये है, उसका इक्वल जो टोटल सम हो वो उसके सेंटर ऑफ मास पे हम रख सकते हैं, ठीक है, सही है। तो अभी ये मास ऐसे आ गया। अभी क्या होना चाहिए, अभी ये बुक का जो मास है, ये बुक का मास भी एम है, तो ये बुक का मास जो एम है, ये बुक का मास एम और ये पार्टिकल का मास एम, दोनों का मिला के सेंटर ऑफ मास का होना चाहिए, इस लाइन पे होना चाहिए, ठीक है। दोनों का मिला के सेंटर ऑफ मास का होना चाहिए, इस लाइन पे होना चाहिए, तभी तो टॉपल नहीं करेगा, ठीक है। अगर देखो, अगर दोनों का मिला के, अगर दोनों का मिला के सेंटर ऑफ मास यहाँ हो गया तो टॉपल कर जाएगा, ठीक है। तो अगर दोनों का सेंटर ऑफ मास जो इक्विवेलेंट सेंटर ऑफ मास होगा दोनों का मिला के वो इस लाइन पे टेबल के एज पे होना चाहिए। आई होप कि आपको क्लियर हो जाती है ये चीज़, ठीक है। तो अगर, तो अभी क्या करते हैं, अभी मान लेते हैं कि ये जो नीचे वाला ब्लॉक है उसका जो सेंटर ऑफ मास है वो एल बाई टू डिस्टेंस पे ये है, ठीक है, एल बाई टू डिस्टेंस यहाँ पे, ठीक है, और ये डिस्टेंस कितनी एल बाई टू है, ठीक है, ऐसा हमने मान लिया। फिगर थोड़ा मैं अच्छे से बना लेता हूँ, ये ऐसे, ठीक है। अभी ये एग्जैक्टली सेंटर पे यहाँ है, ठीक है। अभी, अभी अगर यहाँ है तो उसका सेंटर ऑफ मास यहाँ होगा, यानी कि उसका मास एम ये होगा, ठीक है। उसका सेंटर ऑफ मास हम इक्विवेलेंट मास मान सकते हैं इधर, कहाँ मान सकते हैं, एक मिनट, इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट मास जो है उसका दूसरे नीचे वाले ब्लॉक को उसका यहाँ मान सकते हैं, ठीक है। तो अगर ये अभी हमको फाइंड करना है कितना MAXIMUM OVERHANG है, तो अभी ये जो है इसको हम एक्स मान लेते हैं और ये जो हो जाएगा ये कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, L by two minus X हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये इतनी सी पूरी लेंथ एल बाई टू है ना, ठीक है, समझ रहे आप लोग। अच्छा, तो अभी ये इसका सेंटर ऑफ मास है यहाँ पे होना चाहिए। अभी इसको मैं क्या मान लेता हूँ, जीरो कॉमा जीरो मान लेता हूँ, ठीक है, इसको। तो अभी अभी एक्स सी एम क्या हो जाएगा, M one X one, M into X हो जाएगा, ठीक है, प्लस एम टू है, एम ही है, और एम टू एक्स टू, तो कितना हो जाएगा, minus of L by two minus X हो जाएगा, ठीक है, समझे आप लोग, क्योंकि वो इस साइड है, ठीक है, समझ में आ गया सबको, क्योंकि वो जीरो कॉमा जीरो के इस साइड है और इसको मैं पॉजिटिव एक्स एक्सिस मान रहा हूँ, इस डायरेक्शन को, इसको पॉजिटिव वाई एक्सिस मान रहा हूँ, अपॉन एम, एम प्लस एम, ठीक है, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई, ठीक है। अच्छा, और ये एक्स सी एम होना चाहिए वो जीरो होना चाहिए, क्यों जीरो होना चाहिए, क्योंकि हमने जो टेबल की एज मानी है वही जीरो कॉमा जीरो है, तो उसका centre of mass basically X equal to zero पे लाई करना चाहिए। समझ में आ गया सबको। तो इधर से हम सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, एम ये, ये तो उस, उससे जाके जीरो हो जाएगा नीचे वाला, ये एम और एम कट जाएगा, ये एक्स हो जाएगा X is equal to plus L by two minus X हो जाएगा। तो इधर से एक्स जो आ रहा है हमारा कितना आ जाएगा, एल बाई फोर, ठीक है, पर ये हमारा आंसर नहीं MAXIMUM OVERHANG का। क्यों आंसर नहीं है? क्योंकि हमने पहले ही बोला था कि ये जो है ये तो होना चाहिए एल बाई टू, सबसे पहले स्टार्टिंग में क्वेश्चन बोल दिया था, क्योंकि अगर वो नहीं होगा तो वो टॉपल कर जाएगा। और ये एक्स आया है वो ये चीज़ आई है, ठीक है, ये चीज़ जो होगी वो हमें एल बाई फोर हो जाएगी, ठीक है। तो इस केस में MAXIMUM OVERHANG जो आ रहा है, MAXIMUM OVERHANG जो आ रहा है कितना आ जाएगा, L by four plus L by two, that is equal to three L by four. अगर दोनों मास आइडेंटिकल हो, लेंथ सेम हो, तभी ऐसा हम कर सकते हैं, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि सबसे पहले, सबसे पहले हमने ये फर्स्ट ब्लॉक वाले केस को यूज़ किया कि अगर टेबल के एज पे अगर एल बाई टू हो तभी वो लिमिटिंग केस बनता है। फिर हमने ऐसा किया कि अगर नीचे वाली बुक, नीचे वाली बुक है उसका, एक मिनट अलग कलर से दिखा देता हूँ, नीचे वाली बुक है उसकी एज पे इसका सेंटर मास होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आगे होगा तो ये ऊपर ब्लॉक, ऊपर वाली जो ब्लॉक है वो टॉपल कर जाएगा, ठीक है। तो ये MAXIMUM एल बाई टू हो सकता है। अभी हमने क्या किया कि ये तो एल बाई टू हो गया, पर ये लेंथ निकालने के लिए, ये वाली लेंथ निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों का मिला के सेंटर ऑफ मास ये टेबल की एज पे होना चाहिए, ये एज पे होना चाहिए, ठीक है। और मैंने आप, अब आप कई, कई लोगों के मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि, कि अगर आपने सेंटर ऑफ मास इस साइड ही क्यों लिया, ठीक है, आप टेबल के एज के आगे भी तो ले सकते थे। तो उस केस में बता देता हूँ मैं क्या हो जाएगा। देखो उस केस में देखो हमने पे-, सबसे पहले क्या बोला कि ये है और ये हमारा ब्लॉक है और इसको हमने ऐसे मास एम यहाँ पे मान लिया, ठीक है। अभी उसका ये जो ये वाला जो सेंटर ऑफ मास है, ये नीचे वाले ब्लॉक का सेंटर ऑफ मास अगर यहाँ हो जाता, ठीक है, तो यहाँ हो जाता, ठीक है, सेंटर ऑफ मास यहाँ हो जाता तो इसका इधर पूरा मास कॉन्सेंट्रेट करके इस छोटी सी जगह पे मान सकते थे एम, ठीक है। अभी हमको चाहिए क्या था, अभी हमको च-, क्या चाहिए था कि इस पूरे का सेंटर ऑफ मास इस टेबल की, इस टेबल की एज पे लाई करना चाहिए, सब पूरे के सेंटर ऑफ मास। पर इसका डिस्टेंस कुछ एक्स वन हो जाएगा, इसका डिस्टेंस कुछ एक्स टू हो जाएगा, मान लेते हैं, अभी हमको नहीं पता। तो M X one plus M X two, ठीक है, अपॉन एम प्लस एम, ये हमेशा पॉजिटिव आएगा, ठीक है, ये हमेशा पॉजिटिव आएगा, ठीक है। तो इसका सेंटर ऑफ मास कुछ यहाँ कहीं पे आएगा, दोनों के बीच में या दोनों के आगे, पता नहीं यहाँ पे, यहाँ कहीं पे कुछ आ जाएगा, तो उसके वजह से सेंटर ऑफ मास की वजह से कुछ टॉर्क आ जाएगा, ठीक है, ये वो टॉपल कर जाएगा, ठीक है, समझे आप लोग। और ऐसे भी ऐसे आपको नहीं दिखता तो आप डायरेक्टली देख सकते हैं कि इधर जो है, इधर जो स्मॉल एम का टॉर्क है वो एम जी हो जाएगा, इधर M G into X one हो जाएगा, ये, ये, ये जो एक्स वन है, और एम, ये इसका टॉर्क भी कितना हो जाएगा, M G into X two हो जाएगा, ठीक है। और दोनों टॉर्क एक ही डायरेक्शन में, ऐसे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, अगर दोनों टॉर्क ऐसे एक ही डायरेक्शन में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो जाहिर सी बात है टॉपल कर ही जाएगा। और अगर, और अगर आपको दूसरे केस में ऐसे नहीं करना था, और एक बार बता देता हूँ मैं, और अगर आपको ऐसा था और ये मास इधर हमने कॉन्सेंट्रेट कर लिया, ठीक है, तो हमने ऐसा मान लिया, इधर इसका सेंटर ऑफ मान लिया, ये था L by two minus X, और ये था हमारा एक्स, ठीक है। और ये हमारी दोस्तों थी, यहाँ पे होना चाहिए उसका सेंटर ऑफ मास। तो आप ऐसे भी कर सकते थे कि इसका टॉर्क जो है, इसका टॉर्क है एम जी, इधर मास इधर एम जी है और इसका मास इधर दोस्तों क्या है, इसका मास भी इधर एम जी है, तो दोनों का टॉर्क बैलेंस होना चाहिए इस पॉइंट के अबाउट। ये जो, ये जो लाइन है इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क जीरो होना चाहिए, क्योंकि वो इक्विलिब्रियम में रहना चाहते हैं, ठीक है। अगर आपको रोटेशन आता है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, M G into X is equal to M G into L by two minus X, ठीक है। तो इधर से भी एक्स क्या आ जाएगा, एल बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। अब जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोई रोटेशन नहीं आता तो आप मैं यही बोलूँगा कि अब यही करें कि दोनों का सेंटर ऑफ मास इस लाइन पे होना चाहिए, समझे आप लोग। और इस लाइन अगर उसका आगे हो जाएगा तो टॉर्क आ जाएगा, टॉर्क की वजह से टॉपल कर जाएगा, ठीक है। अभी ये तो बात हो गई दो ब्लॉक की, अभी हम तीन ब्लॉक की बात करते हैं। थर्ड केस हम क्या ले रहे हैं, थ्री ब्लॉक्स का। चलिए, तो उसमें क्या हो जाएगा, देखो ये हम तीन ब्लॉक ऊपर के ऊपर रख रहे हैं ऐसे, एक मिनट, तीन ब्लॉक अगर हम ऊपर के ऊपर रख रहे हैं ऐसे, ठीक है। तो दोस्तों जाहिर सी बात है हमने पहले निकाल लिया था कि इन ये ब्लॉक का जो सेंटर ऑफ मास है वो, एक मिनट, ये ब्लॉक का जो सेंटर ऑफ मास है वो इस, एक मिनट, इस लाइन से एल बाई टू पे होना चाहिए, ठीक है। और ये दोनों का मिला के, ये दोनों का मिला के जो सेंटर ऑफ मास है वो इस लाइन पे होना चाहिए, ये इस लाइन पे। और ये तीनों का मिला के, ये तीनों का मिला के सेंटर ऑफ मास का होना चाहिए दोस्तों, बताइए आप, इस लाइन पे होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे ऐसे हम आगे बढ़ते जाएंगे, तो ऐसे हम यूज़ करते जाएंगे। तो सबसे पहले हम डायरेक्ट रिजल्ट यूज़ कर लेते हैं। देखो कैसे डायरेक्ट रिजल्ट यूज़ कर सकते हैं। देखो ये दो ब्लॉक ऐसे हैं और हमको पता है कि ये दोनों ब्लॉक का जो सेंटर ऑफ मास इस लाइन पे होना चाहिए, ठीक है। तो हम इन दोनों ब्लॉक ब्लॉक्स के लिए, ये दो ब्लॉक्स के लिए ये जो लाइन है उसको टेबल की एज मान सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर इन दोनों ब्लॉक्स का सेंटर ऑफ मास अगर इस एज पे नहीं होगा, ये जो लाइन ड्रॉ करी है मैंने, ये पर्पल वाली, अगर इन दोनों ब्लॉक्स का सेंटर ऑफ मास इस एज पे नहीं होगा तो दोनों ब्लॉक टॉपल कर जाएंगे, ठीक है। तो हमने पहले इधर निकाल लिया था कि अगर दोनों ब्लॉक को ऐसे ऊपर ऊपरा ऊपरी रख के टॉपल नहीं करना है तो इधर से क्या होना चाहिए दोस्तों, एल बाई फोर होना चाहिए, इधर से होना चाहिए एल बाई टू, ठीक। समझ में आ गया सबको। तो ये हमारा आ गया। पर अभी इस लेंथ को हम फाइंड कैसे करेंगे, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि हमको पता है, हमको ऑलरेडी पता है कि ये दोनों ब्लॉक का जो सेंटर ऑफ मास है वो यहाँ है, C M of two blocks, ठीक है। C M of two blocks कहाँ है, तीसरे वाली, ये तीसरा वाला जो है इसकी एज पे है, इसकी एज पे है दोनों ब्लॉक्स का सेंटर ऑफ मास, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, पिछले केस में जैसे हमने किया था वैसे हम कर सकते हैं। देखो ये है ऐसे, तो दोनों ब्लॉक्स का सेंटर ऑफ मास यानी कि टू एम हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों ब्लॉक्स का टोटल मास टू एम है, तो दोनों, दोनों ब्लॉक्स के सेंटर ऑफ मास में टोटल वेट टू एम रखेंगे, ठीक है, टोटल मास टू एम रखेंगे। और इसका अभी सेम कंसेप्ट, और इधर कुछ हो जाएगा इस नीचे वाले टेबल का, नीचे वाले ब्लॉक का मास एम हो जाएगा इधर, अभी सेम कंसेप्ट, ठीक है। इधर से लेंथ एक्स मान लेते हैं, ये एल बाई टू पे है पूरा, क्योंकि पता हमें पता है कि एक यूनिफॉर्म ब्लॉक का मास एज से दोनों, दोनों एज से L by two, L by two होता है, ठीक है। वही यूज़ किया यहाँ पे मैंने।
ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, ये वाला चीज़, ये वाली चीज़ कितनी हो जाएगी, L by two minus x हो जाएगी अगर हमने हमने इसको एक्स माना है तो। ठीक है, तो सेम चीज़ करेंगे कि two m x m zero होना चाहिए, zero is equal to two m into x plus m into minus of L by two minus x, क्योंकि वो नेगेटिव एक्स कोऑर्डिनेट है। ठीक है, इसको जीरो कॉमा जीरो मानते हैं तो ठीक है, अपॉन एम प्लस एम। आप इस किसी भी लाइन को जीरो कॉमा जीरो मान सकते हैं, आंसर सेम ही आने वाला है। तो इधर से आ जाएगा two m x is equal to m L by two minus x, m और एम कैंसिल हो जाएगा, इधर से जो एक्स आ जाएगा वो एल बाई सिक्स आ जाएगा। ठीक है, और एक्स कौन सा हमने ये माना था, तो ये वाली लेंथ जो है, ये वाली लेंथ जो है कितनी आ गई दोस्तों, एल बाई सिक्स। तो अभी अभी आपको दोस्तों पैटर्न दिख रहा होगा, L by two, L by four, L by six, तो जाहिर सी बात है वो फोर्थ वाला कितना चाहिए, एल बाई एट आना चाहिए। तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ, फटाफट हो जाएगा वो तो। अभी फोर ब्लॉक्स करते हैं अगर ब्लॉक्स आइडेंटिकल है तो ये बहुत ईजी कंसेप्ट है, अगर एक बार आप समझ गए, अगर एक बार आप समझ गए तो बहुत आसान लगने लगेगा आपको, इतना कुछ खास नहीं है, पर मोस्टली लोगों को पता नहीं होता इसलिए मैं ऐसे कर रहा हूँ। ठीक है, फोर ब्लॉक्स का, एक दो तीन चार। अभी हमको पता है कि इसका से ये ऊपर वाले ब्लॉक का सेंटर ऑफ मास इधर होना चाहिए, उसके बाद वाले का, उसके बाद ये दोनों का मिला के सेंटर ऑफ मास इधर होना चाहिए, और हमको ये भी पता है कि इन तीनों के मिला के सेंटर ऑफ मास यहाँ होना चाहिए, और हमको ये भी पता है कि चारों का मिला के सेंटर ऑफ मास जो है वो इस लाइन पे होना चाहिए। ठीक है, ऐसे हम कर सकते हैं, तो वैसे ही करेंगे हम। तो हमने हमने जो पिछले वाला तीन ब्लॉक का रिजल्ट निकाला था वही हम यूज़ करने वाले हैं। ठीक है, वही हम यूज़ कर सकते हैं डायरेक्टली, क्योंकि आप इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, अब डायरेक्टली वो हो जाएगा। ठीक है, तो इसका हो जाएगा एल बाई टू, सेम चीज़ इसका हो जाएगा एल बाई फोर, और, और तीसरे वाले को ऊपर हमें निकालता है एल बाई सिक्स। ठीक है, इन तीनों अभी ऐसा होगा तो इन तीनों का मास, इन, इन तीनों का सेंटर मास इसी लाइन पे होगा। ठीक है, अगर ये डिस्टेंस लेंगे तो, ठीक है, क्योंकि हमने पिछले केस में भी ये डिस्टेंस निकाले थे। अभी हम क्या क्या कर सकते हैं, इन तीनों का सेंटर ऑफ मास इस लाइन पे होगा, ये हमको पता चल गया, इस टेबल इस फोर्थ ब्लॉक की एज पे होगा, ये हमको पता चल गया। तो हम इसको इक्विवेलेंटली कैसे लिख सकते हैं, ये ऐसा हो गया, और इस पे थ्री एम हमने कॉन्सेंट्रेट कर दिया यहाँ, क्योंकि तीनों ब्लॉक का सेंटर मास यहाँ है, और, और ये ब्लॉक जो है, ये ब्लॉक और थ्री एम का सेंटर मास यहाँ होना चाहिए, और इसका सेंटर मास यहाँ मान लेते हैं इससे एल बाई टू डिस्टेंस पे। ठीक है, ये एल बाई टू लग नहीं रहा, थोड़ा मैं अच्छे से बना देता हूँ। ठीक है, अब लग रहा है एल बाई टू, ठीक है, ये ऐसा होना चाहिए। ठीक है, तो ये अगर इसको एक्स मान लेते हैं, ये हो जाएगा कितना, L by two minus x हो जाएगा ये चीज़। ठीक है, अभी इसको हम ज़ीरो कॉमा ज़ीरो मान लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, three M into X plus M into minus L by two minus X upon M plus three M कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। इधर मैंने ऊपर इधर एम प्लस टू एम लिखना चाहिए था क्योंकि दोनों का टोटल मास थ्री एम है, ठीक है। आप थोड़ा समझ जाइए कि मैं यही लिखना चाहता हूँ, ईजी हो गया अब तो। अब ये क्या हो जाएगा कि three M is equal to M into L by two minus X, ठीक है। इधर से क्या आ जाएगा, X is equal to L by eight आ जाएगा। तो ये एल बाई एट कौन सा आया है, सीधा ये आ गया एल बाई एट, ठीक है। तो आप अभी आपको पैटर्न दिखने लगी कि L by two, L by four, L by six, L by eight, यानी कि इधर नीचे जो नीचे जो है वो हमारी एरिथमेटिक प्रोग्रेशन बन रहा है टू फोर सिक्स एट, फिर एल बाई टेन आ जाएगा, यानी कि हम एच पी बोल सकते हैं, ठीक है। ए पी का जो एरिथमेटिक प्रोग्रेशन का उल्टा होता है वो एच पी बोल सकते हैं। तो हमको हमको पता चल गया कि अगर ब्लॉक्स अगर ब्लॉक्स आइडेंटिकल हो आइडेंटिकल हो ब्लॉक्स तो क्या होता है, OVERHANG सबसे ऊपर स्टार्ट करें तो एल बाई टू होता है, फिर एल बाई फोर होता है, फिर एल बाई सिक्स होता है, फिर एल बाई एट होता है, फिर एल बाई नाइन होता है, सॉरी एल बाई टेन हो जाएगा, नाइन नहीं हो, फिर एल बाई ट्वेल्व होता है, ठीक है। ऐसे आगे करते हो जाएगा। तो सबसे पहले मैंने ऊपर आपको एक फ़ोटो दिखाई थी, उसमें भी एक यही चीज़ लिखी थी। इसमें क्या हो रहा था, सिर्फ लेंथ हमारी इसने वन मान ली है, तो एल बाई वन यानी कि वन, सॉरी सबसे पहले क्या आ जाएगा एल बाई टू यानी कि वन बाई टू, फिर वन बाई फोर, फिर वन बाई सिक्स, फिर वन बाई एट, ऐसे आप करके आपने देख सकते हैं। ये हमने प्रूव कर लिया कि ये एच पी यानी कि हार्मोनिक प्रोग्रेशन में हो जाएगा ये चीज़, ठीक है। समझ में आ गया सबको। तो अभी एक क्वेश्चन मैं देता हूँ आपको, एक छोटा सा क्वेश्चन है जो डायरेक्ट रिजल्ट पे बेस्ड है कि अगर ऐसे पांच ब्लॉक्स रखे हो, ऐसे आइडेंटिकल ब्लॉक्स है सारे, अगर ऐसे पांच आइडेंटिकल ब्लॉक्स रखे हो, फाइव आइडेंटिकल ब्लॉक्स, ठीक है, और उसका MAXIMUM OVERHANG हमको दे रखा है मान लो ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, तो हमको बताना है कि लेंथ ऑफ ईच ब्लॉक क्या होगी, लेंथ ऑफ ईच ब्लॉक क्या होगी, ठीक है। तो कैसे करेंगे, अभी मैंने बोला ऊपर स्टार्ट करते जाइए, एल बाई टू हो जाएगा, ये चीज़ क्या हो जाएगी एल बाई फोर हो जाएगी, ये चीज़ क्या हो जाएगी एल बाई एट हो जाएगी, और ये चीज़ क्या हो जाएगी एल बाई टेन हो जाएगा, ठीक है। तो अभी क्या हो जाएगा, आंसर में हम लिखेंगे कि L by two plus L by four plus L by eight, sorry L by six, ये सॉरी मैंने यहाँ पे गलती कर दी, देखो ये हो जाएगा L by six, L by eight और यहाँ पे एल बाई टेन आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमको पांच ब्लॉक का कंसिडर करना है ना इसलिए। तो L by six plus L by eight plus L by ten, ये हो जाएगा ट्वेंटी वन। इसको आप सॉल्व कर लीजिए, एल की वैल्यू आसानी से बच्चों का खेल है, अभी तो आपको मिल ही जाएगी, ठीक है, समझ में आ गया। अभी हम लास्ट केस लेते हैं कि अगर ब्लॉक्स आइडेंटिकल ना हो, जो कि मैंने प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट में किया था, ब्लॉक्स एकदम अलग अलग थे, लेंथ अलग थी, सब कुछ अलग था, तो कैसे करेंगे। तो ये दूसरा केस मैंने ऊपर ए लिया था शायद, इधर हाँ, first all blocks are identical. तो अभी दूसरा केस ले लेते हैं, ऑल blocks different. इसमें प्रोसीजर तो है वो सेम ही रहने वाली, एकदम सेम रहने वाली है। देखो सबसे पहले हम सीधा तीन ब्लॉक का केस ले लेते हैं, फिर बाद में हम लेक्चर को समाप्त कर देते हैं, क्योंकि इसमें प्रोसीजर सब में एक, एक एग्जैक्टली सेम रहने वाली है। देखो कैसे सेम रहने वाली है, देखो इसकी लेंथ मान लेते हैं एल वन, इसकी लेंथ एल वन मान लेते हैं, एल टू मान लेते हैं और एल थ्री मान लेते हैं, ठीक है। सबका मास एम वन मान लेते हैं, एम टू मान लेते हैं और एम थ्री मान लेते हैं, ठीक है। तो अभी, अभी क्या होना चाहिए, अभी अगर ये वाले ब्लॉक को टॉपल ना करना हो तो उसका सेंटर ऑफ मास यहाँ होना चाहिए। तो ऐसी बात है, सेंटर ऑफ मास यहाँ होगा तो ये लेंथ कितनी हो जाएगी, एल वन बाई टू हो जाएगी, ठीक है। समझ रहे हैं आप लोग। अभी ये दो सिस्टम को कंसिडर करते हैं, ये दो ब्लॉक को इधर मैं नीचे बना लेता हूँ कि इन दोनों का सेंटर ऑफ मास कहाँ होना चाहिए, इधर इस लाइन पर होना चाहिए, दूसरे दूसरे ब्लॉक की एज पे होना चाहिए, ठीक है। तो वही चीज़ मैं यहाँ बना देता हूँ, इधर इधर नीचे बना देता हूँ, छोड़ो, इधर नीचे बना देता हूँ, दो ब्लॉक, दो ब्लॉक्स बना रहा हूँ ऐसे। तो ये तो हमको पता चल गया एल वन बाई टू है। तो ये ब्लॉक का सारा मास इस सेंटर ऑफ मास इस लाइन पे, फर्स्ट ब्लॉक का, दूसरा का सारा मास इस, इस लाइन पे कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं, एम कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं, ठीक है। और ये दोनों का मिला के ये, ये, ये कि इस लाइन पे होना चाहिए, दोनों का मिला के सेंटर ऑफ मास इस लाइन पे होना चाहिए, होना चाहिए दोनों का मिला के। और दूसरे ब्लॉक का जो सेम है वो मान लेते हैं, इधर मान लेते हैं, थोड़ा मैंने ठीक है ऐसे मान लेते हैं, ये दोनों का मिला के सेंटर ऑफ मास, नीचे वाले ब्लॉक का सेंटर ऑफ मास यहाँ मान लेते हैं एम, जो कि होगा दोनों साइड से एल टू बाई टू और इधर से भी L two by two distance पे होगा। तो इसको हम अगर एक्स मान लेते हैं, ये चीज़ कितनी हो जाएगी, इसको मिटा देता हूँ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है ताकि कन्फ्यूजन, कंफ्यूजिंग ना हो। और ये कितनी हो जाएगी, L two by two minus X हो जाएगी, ठीक है। वहाँ पे जो एल था इसमें एल वन और एल टू हो गया, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो और, और इसको हम जीरो कॉमा जीरो मान लेते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, X C M, M sorry इसका मास एम वन है दोस्तों, इसका मास एम वन है, इसका मास एम टू है, ठीक है। M one into L one by two plus M two into minus L two by two minus X upon M one plus M two, ये होना चाहिए जीरो, क्योंकि हमको इस लाइन पे लाई कराना है दोनों का सेंटर ऑफ मास, ठीक है। तो ये आप, आपको पता है अभी तो क्या होने वाला है, M one, M one L one, एक मिनट अच्छे हैंड राइटिंग से लिखता हूँ, एम वन, एक मिनट दोस्तों, M one L one by two is equal to M two L two by two minus M two X हो जाएगा, ठीक है। ये तो मैंने गलती कर दी, इधर एम वन एक्स आएगा, ठीक है, एम वन एक्स आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से वो एक्स डिस्टेंस पे है ना, देखो जीरो कॉमा जीरो से ये जीरो कॉमा जीरो है, वो यहाँ से उसका सेंटर ऑफ मास ये देखो एक्स डिस्टेंस पे, ठीक है, इसलिए M two X M one X आएगा, ठीक है, मेरी गलती है, सॉरी। अभी क्या हो जाएगा, अभी एक्स जो हो जाएगा डायरेक्टली दिख रहा है हमको कि M two L two upon two M one plus M two हो जाएगा एक्स, ठीक है, ये चीज़ आगे है अभी। तो हमको पता चल गया, एक मिनट, हमको पता क्या चल गया कि ये जो हो जाएगा ये कितना आ जाएगा, M two L two into two M one plus M two आ जाएगा, ठीक है। अभी वैसे ही ठीक उसी तरह से इस पर दोनों का मास कॉन्सेंट्रेट करके इधर कॉन्सेंट्रेट करके M one plus M two लिख सकते हैं, दोनों का सेंटर ऑफ मास इसी लाइन पे होगा इसलिए, ठीक है। और इसका जो ये जो नीचे वाला ब्लॉक का है बिना के एम वन और एम टू और ये नीचे वाले ब्लॉक का एम थ्री, ये तीनों का मिला के सेंटर ऑफ मास इस लाइन पर होना चाहिए, ये वाले लाइन पे, ये बहुत बार हम कर चुके हैं अभी, ठीक है। तो बस और एक बार बता देता हूँ, फिर हम फिर लेक्चर हम समाप्त करते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इसका मास है M one plus M two है, ये, ये तीनों का मास मिला के, ये एम वन और एम टू और एम थ्री का तीनों का मास मिला के कितना होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए, ठीक है। इसको मैं थोड़ा ऐसे लिख, ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है। तो हमको पता है कि ये एम थ्री जो है अगर यूनिफॉर्म है तो इधर L, L three by two distance पे होगा, ठीक है। और अगर ये ये डिस्टेंस हम एक्स मान लेते हैं तो कितना हो जाएगा, L three by three minus X. तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ अभी, आपको पता है क्या आने वाला है कि M one plus M two into L three by two, sorry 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 ये एक्स आएगा, ठीक है ना, एक्स आएगा, इसको हम जीरो कॉमा जीरो मान रहे हैं, तो आप कैलकुलेट कर लीजिए X is equal to M three into L three by three, L three by two minus X आ जाएगा। तो इधर से दोस्तों एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, M three L three by two M one plus M two plus M three, ठीक है। ये कैसा आया, ये वाली चीज़ मैंने कैसे लिखी, ठीक है, यही इधर से ही हमने जो पिछले केस में किया था एक्स सी एम जीरो, मैंने डायरेक्ट लिख दिया क्योंकि नीचे वाला जीरो, नीचे वाला टर्म उस साइड से जीरो होने वाला और ये उस साइड नेगेटिव से पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाने वाले जीरो के उस साइड जाके, ये डायरेक्ट लिख दिया। तो सेम चीज़ यहाँ पे हमको मिल गई कि ये लेंथ जो हो जाएगी M one sorry M three L three upon two M one plus M two plus M three हो जाएगी, ठीक है। और उसके बाद वाले क्या पूछे तो उसके बाद वाले की भी ओवरहैंग कितना हो जाएगा, M four L four upon two M one plus M two plus M three plus M four, ठीक है। सीरीज़ को सिर्फ फॉलो करते जाना है। और अगर एक मज़े की बात बताऊँ आपको कि अगर हम अगर हम L one equal to L two equal to L कर दे और M one equal to M two equal to हम एम कर दे तो देखो यहाँ क्या आ रहा है, इधर आ जाएगा एल बाई टू आ जाएगा, इधर इक्वल कर दे तो इधर आ जाएगा एल बाई फोर आ जाएगा, इधर कर दे तो एल बाई सिक्स आ जाएगा, या इधर कर दे तो एल बाई एट आ जाएगा, ठीक है। तो यही वही सीरीज हमारी फॉलो रही है बार बार। तो ठीक है, आई होप कि आपको ये अभी OVERHANG के प्रॉब्लम्स में एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। अभी आप कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से दो मिनट में आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा पहला लेक्चर। दूसरे लेक्चर में बताऊंगा कि मैंने प्रैक्टिकल जो एक्सपेरिमेंट किया था उसमें सारे का मास क्या था, लेंथ क्या थी, उससे मैंने कैसे निकाला था, प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट कैसे लेंथ मेजर करके हमने किया था, मैंने किया था, ठीक है। तो अगर कोई वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हमारे दोस्तों सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप जितने जितनों को शेयर करते हो मैक्सिमम शेयर कीजिए और फटाफट से हमारे 300 सब्सक्राइबर क्रॉस कर दीजिए। Thank you, meet you in the next video.